आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आप भी यूज़ करते हैं Mx Takatak application और यहाँ पर आप इस ऐप की कोई भी वीडियो को अपने Whatsapp Status पर लगाना चाहते हैं तो कैसे लगा सकते हैं, आइए आज की इस वीडियो में जानते हैं। तो सबसे पहले ऐप को ओपन कर लीजिए और यहाँ पर ओपन करने के बाद आपको उस वीडियो को ओपन करना है, यानी कि सर्च करना है जो भी आप अपने Whatsapp Status पर लगाना चाहते हैं। तो यहाँ पर हम देख लेते हैं कोई वीडियो। तो जैसा कि हम ये वाली वीडियो लगाने वाले हैं अपने Whatsapp Status पर, उसके लिए यहाँ पर आप देख सकते हैं हर वीडियो के राइट साइड में आपको मिल जाएगा एक एरो का ऑप्शन। नीचे की तरफ आप देख सकते हैं आपको इस एरो पर एक बार टच कर देना है। टच करने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं पहला ऑप्शन आपको मिल जाएगा व्हाट्सअप का, तो आपको व्हाट्सअप वाले ऑप्शन पर टच कर देना है। टच करने के बाद ये थोड़ा सा टाइम लेगा, वेट कर लीजिए और अब यहाँ पर आपके फ़ोन में आपका व्हाट्सअप ओपन हो जाएगा। ऊपर आप देख सकते हैं आपको मिल जाएगा my status का ऑप्शन। My status पर एक बार आप टच कर दीजिए। टच करने के बाद नीचे एरो का ऑप्शन आएगा, एरो पर टच कर दीजिए। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं ये वीडियो का लिंक होगा, तो आप इस पर टच करके यहाँ पर इसे कट कर सकते हैं इस तरह से। तो हम इसे कट कर देते हैं। तो अगर आप यहाँ पर कुछ लिखना चाहते हैं तो लिख सकते हैं, स्माइली भी यूज़ कर सकते हैं, यानी कि इमोजीज यूज़ कर सकते हैं आप यहाँ से। और एक सेंड का ऑप्शन मिल जाएगा आपको, सेंड पर टच कर दीजिए। तो अब यहाँ पर हम व्हाट्सअप ओपन कर लेते हैं। तो अब यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारा स्टेटस लग चुका है। तो इसी तरह से आप कोई भी वीडियो को Mx Takatak ऐप से अपना Whatsapp Status लगा सकते हैं। तो अगर ये वीडियो पसंद आई, वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।